नमस्ते, स्वागत है आपका हमारे नई वीडियो में। इस वीडियो में हम बनाएंगे modal component using React and TailwindCSS। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारे पास एक बटन है जिसमें मैं क्लिक करता हूँ और हमारे पास हमारा मॉडल शो होता है, जिसमें हमारे पास कंटिन्यू बटन है, कैंसिल बटन है और यहाँ पे हमारे पास आइकन है, कंफर्म टू कंटिन्यू है, are you sure to continue लिखा हुआ है। क्रॉस पे क्लिक करेंगे तो हमारा मॉडल क्लोज हो गया और कैंसिल पे क्लिक करेंगे तो भी हमारा मॉडल क्लोज हो जाएगा। और अगर हम मॉडल के बाहर कहीं भी क्लिक करेंगे तो भी हमारे पास मॉडल क्लोज हो जाएगा। और ये हमारे पास स्मूथ ट्रांजिशन के साथ हमारा मॉडल शो हो रहा है। तो इसको हम बनाएंगे इस वीडियो में एंड इसका कंप्लीट कोड आपको इस GitHub Repo में मिल जाएगा, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। चलिए इसके साथ शुरू करते हैं अपनी वीडियो को। हम आ चुके हैं अपने VS code में और यहाँ पे मैंने फोल्डर बना कर रखा है Modal Component. ये हमारे पास React Starter Project है जिसमें हमारे पास TailwindCSS installed है। इस React Starter Project का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। एंड हमने इसकी कंप्लीट वीडियो बनाई है कि हम React project कैसे बना सकते हैं एंड उसमें TailwindCSS install कैसे कर सकते हैं। उसका कार्ड आपको यहाँ ऊपर शो हो रहा होगा, तो आप उस वीडियो को देख सकते हैं एंड यहाँ से कंटिन्यू कर सकते हैं। तो हमने अपने सारे पैकेज इंस्टॉल कर लिए हैं और अपने React project को यहाँ पे रन किया हुआ है। एक पैकेज हमें और चाहिए तो उसको हम इंस्टॉल कर लेते हैं। यहाँ पे न्यू टर्मिनल ओपन करते हैं, यहाँ पे npm i react feather, तो React feather icon हम यूज़ करेंगे, इनको इंस्टॉल कर लेते हैं। तो ये हमारे पास अब इंस्टॉल हो चुके हैं। अब चलते हैं अपने सोर्स फोल्डर में। app.css हमें नहीं चाहिए तो इसको हम डिलीट कर देंगे। app.jsx में चलते हैं, इसको इंपोर्ट को हम हटा देते हैं। अब index.css में हमने कुछ स्टाइल्स ऐड किए हुए हैं जिनका GitHub Gist link आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप भी ये स्टाइल्स ऐड कर लीजिए। app.jsx में चलते हैं। अब इस h1 को हम हटा देते हैं और हमें जहाँ पे चाहिए एक कंटिन्यू बटन, तो उसके लिए यहाँ पे एक मेन बनाते हैं और इसको हम क्लास दे देंगे ऐप। सेव करते हैं तो ये ऐप क्लास हमारे पास यहाँ पे हमने डिफाइन की है, flex item center justify center, ताकि हमारे पास हमारा बटन सेंटर में आए। अब app.jsx में चलते हैं, यहाँ पे अब एक बटन लगाते हैं और इस बटन को भी हम क्लास दे देंगे btn and btn success। ये दोनों क्लासेस भी हमने index.css में डिफाइन कर रखी हैं। अब इस बटन के अंदर लगाते हैं चेक सर्कल, React Feather से हमारे पास वो इंपोर्ट हो गया और इसका हम साइज़ कर देते हैं 30 और इसके आगे लिख देंगे कंटिन्यू। सेव करते हैं तो आप देखेंगे हमारे पास यहाँ पे ये बटन आ गया, बट अभी क्लिक करने पे कुछ नहीं हुआ क्योंकि हमने अभी मॉडल बनाया नहीं है। तो अब चलते हैं अपने सोर्स फोल्डर में और यहाँ पे एक कंपोनेंट्स फोल्डर बना लेते हैं और इसके अंदर हम बना लेंगे JSX। Model.jsx में चलते हैं। तो यहाँ पे हम ले लेंगे एक्सपोर्ट डिफ़ॉल्ट फंक्शन modal, ये हमारे पास लेगा open state, on close function and children. इसके बाद अंदर रिटर्न कर देंगे हम। सबसे पहले हम बनाएंगे बैकड्रॉप, जो कि हमारे पास तब शो होगी जब हमारा मॉडल ओपन होगा। तो उसके लिए हम यहाँ पे ले लेंगे एक डिव और इस पे ऑन क्लिक इवेंट पे ऑन क्लोज फंक्शन हमारे पास चलेगा, ताकि जब यूज़र हमारे पास बैकड्रॉप पे क्लिक करे तो हमारा मॉडल क्लोज हो जाए। अब यहाँ पे ऐड कर देते हैं थोड़ी सी स्टाइलिंग। सबसे पहले फिक्स्ड कर देंगे इसको, इनसेट कर देंगे 0, फ्लेक्स, जस्टिफाई सेंटर, आइटम्स भी कर देंगे सेंटर, ट्रांजिशन कलर्स। अब हमारे पास अगर ओपन ट्रू है तभी हमारे पास हमारी बैकड्रॉप विजिबल होगी एंड इसका बैकग्राउंड कलर होगा ब्लैक विद 20% ओपेसिटी। अगर ये हमारे पास ट्रू नहीं है तो हमारी बैकड्रॉप होगा इनविजिबल। तो अब जब हमारा मॉडल ओपन होगा तो हमारे पास बैकड्रॉप विजिबल होगी, अगर मॉडल ओपन नहीं है तो हमारे पास बैकड्रॉप इनविजिबल होगी। और यहाँ पे हम ऐड कर देंगे चिल्ड्रन। सेव करते हैं और अपने मॉडल को ऐड करते हैं अपने app.jsx में। अब बटन के नीचे हम ले लेंगे मॉडल और ऊपर हमारे पास मॉडल इंपोर्ट हो गया। अब हमें नीड पड़ेगी स्टेट की, ताकि हम कंट्रोल कर पाएँ मॉडल की ओपन स्टेट को। तो यहाँ पे हम ले लेंगे const open set open equal to use state, इसके अंदर ले लेंगे फॉल्स और हमारे पास यूज स्टेट ऊपर इंपोर्ट हो गई। अब इस बटन पे क्लिक करने पे हमारा मॉडल ओपन होता है तो हमारी ओपन में ट्रू वैल्यू आ जाएगी। तो उसके लिए यहाँ पे ले लेंगे ऑन क्लिक, इसके अंदर सेट ओपन को कर देंगे हम ट्रू। अब अपने मॉडल में हम पास कर देते हैं ओपन को open and on close function भी पास कर देंगे। एंड ऑन क्लोज फंक्शन हमारे पास क्या करता है, सेट ओपन में कर देंगे फॉल्स, तो हमारी वैल्यू ओपन की हो जाएगी फॉल्स। अब इस मॉडल के अंदर हम ले लेते हैं इस आइकन को, कॉपी करते हैं, यहाँ पे पेस्ट करते हैं। इसके साइज़ को यहाँ पे हम कर देंगे 56, एंड इसको देते हैं styling MX auto and text कर देंगे ग्रीन 500। सेव करते हैं और अगर मैं अपने बटन पे अब क्लिक करूंगा तो हमारे पास मॉडल ओपन हो गया और हमारे पास यहाँ पे बैकड्रॉप भी आ रही है। अभी हमने सिर्फ आइकन ही डाला है तो हमें सिर्फ आइकन ही शो हो रहा है और मैं बैकड्रॉप पे क्लिक कर रहा हूँ तो हमारा मॉडल क्लोज हो रहा है। अब हम करेंगे अपने मेन मॉडल पे काम। तो मॉडल में चलते हैं, यहाँ पे कमेंट में ले लेते हैं मॉडल, नीचे चलते हैं, यहाँ पे ले लेंगे एक डिव और इस चिल्ड्रन को हम डाल देंगे इस डिव के अंदर। अब इस डिव को देते हैं स्टाइलिंग, क्लास नेम इसको देते हैं background white, rounded XL, shadow दे देंगे, पैडिंग दे देंगे 6, ट्रांजिशन कर देंगे ऑल एंड अगर हमारे पास मॉडल हमारा ओपन है तो उसका स्केल हो हमारे पास 100 एंड ओपेसिटी हो 100। अगर ये हमारे पास ओपन ट्रू नहीं है, मीन्स हमारा मॉडल क्लोज है, तो इसका स्केल हो हमारे पास 125, इससे हमारे पास आएगा जूम इफेक्ट और इसकी ओपेसिटी हो 0, इससे आएगा हमारे पास फेड इफेक्ट। सेव करते हैं और अगर हम क्लिक करें अपने बटन पे तो हमारे पास मॉडल आ रहा है और यहाँ पे हमारे पास ये इफेक्ट भी हमें दिखाई दे रहा है। बट अगर हम अपने मॉडल पे क्लिक करें तो मॉडल पर क्लिक करने पे भी हमारे पास ये क्लोज हो रहा है। ये हमारे पास ना हो इसलिए हम यहाँ पे लेंगे ऑन क्लिक ई, इसके अंदर ले लेंगे e dot stop propagation. Save करते हैं और अगर मैं अब क्लिक करूँ मॉडल पे तो हमारे पास ये क्लोज नहीं हो रहा। मॉडल पे क्लिक करने पे बैकड्रॉप पे क्लिक करेंगे तो हमारे पास ये क्लोज हो जाएगा। अब हमें एक बटन चाहिए जिससे हम क्लोज़ कर पाएँ, जो कि हमारे पास क्रॉस बटन होगा और वो हमारे पास यहाँ पे दिखाई देगा। तो उसके लिए इस डिफ के अंदर आएंगे, यहाँ पे ले लेते हैं एक बटन, इसके अंदर ले लेंगे एक्स रिएक्ट फेदर आइकन। अब इस बटन को हम दे देते हैं स्टाइलिंग, क्लास नेम इसको कर देंगे एब्सोल्यूट, टॉप कर देंगे 2, राइट कर देंगे 2, पैडिंग दे देंगे 1, राउंडेड LG, text कर देंगे ग्रे, 400, बैकग्राउंड कर देंगे वाइट। ओवर करने पे हमारे पास बैकग्राउंड हो जाए ग्रे 50, ओवर करने पे हमारे पास टेक्स्ट हो जाए ग्रे 600। सेव करते हैं तो हमारे पास ये क्रॉस आ गया। अभी क्लिक करने पे कुछ नहीं हो रहा, बट होवर करने पे हमारे पास इसका कलर चेंज हो रहा है और बैकग्राउंड भी चेंज हो रहा है। तो क्लिक करने पे हमारे पास ये क्लोज हो जाए, तो उसके लिए हम यहाँ पे लगाएंगे on click on close. Save करते हैं। अब मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ तो हमारे पास क्रॉस पे क्लिक करने पे हमारे पास मॉडल क्लोज हो रहा है। तो अब हमारा मॉडल कंप्लीट हो चुका है। अब हमें मॉडल के कंटेंट के ऊपर काम करना है, तो उसके लिए चलते हैं अपने app.jsx में। तो अब मॉडल के अंदर हम ले लेंगे एक डिव और इस चेक सर्कल को इसके अंदर डाल देंगे और इस डिव को दे देंगे स्टाइलिंग। इसको देते हैं टेक्स्ट सेंटर एंड विड्थ दे देंगे इसको 56। अब इसमें सबसे ऊपर हमारे पास हमारा आइकन शो होगा। इसके नीचे हम एक और डिव लगाएंगे, इसको भी हम स्टाइलिंग दे देते हैं mx auto my4 and width दे देंगे 48। इसके अंदर चलते हैं और यहाँ पे ले लेंगे h3 tag and इस h3 के अंदर लिख देंगे कंफर्म टू कंटिन्यू। h3 को भी स्टाइलिंग देते हैं, class name text LG, font कर देंगे ब्लैक, टेक्स्ट कर देंगे ग्रे 800। अब इसके नीचे हम लेंगे एक पैराग्राफ टैग और पैराग्राफ टैग के अंदर लिख देंगे are you sure to continue. इस पैराग्राफ टैग को भी हम दे देंगे स्टाइलिंग। तो यहाँ पे text SM text grey 500। Save करते हैं और अगर हम अपना मॉडल ओपन करें तो हमारे पास यहाँ पे आइकन आ रहा है नीचे कंफर्म टू कंटिन्यू और उसके नीचे पैराग्राफ टैग में are you sure to continue. अब हमें चाहिए यहाँ पे दो बटन, तो उनको भी हम लगा देते हैं। उसके लिए इस डिव के नीचे हम एक और डिव लेंगे, इस डिव को दे देंगे स्टाइलिंग, फ्लेक्स कैप कर देंगे 4। इस डिव के अंदर चलते हैं, यहाँ पे लगाएंगे एक बटन, इस बटन के अंदर लिख देते हैं कंटिन्यू। बटन को देते हैं स्टाइलिंग, BTN BTN सक्सेस, विड्थ दे देंगे फुल। अब इसी बटन को हम कॉपी करते हैं और यहाँ पे पेस्ट कर देते हैं। BTN success की जगह BTN light दे देंगे, कंटिन्यू की जगह कर देंगे कैंसल, एंड ऑन क्लिक पे सेट ओपन को कर देंगे फॉल्स, ताकि कैंसिल बटन क्लिक करने पे हमारे पास हमारा मॉडल क्लोज हो जाए। सेव करते हैं, अपने आउटपुट में चलते हैं, अपने मॉडल को ओपन करते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास हमारा कंटिन्यू बटन भी आ गया और कैंसिल बटन भी आ गया। कैंसिल बटन पे क्लिक करने पे हमारा मॉडल क्लोज हो जाता है। कंटिन्यू पे अभी हमने कुछ लगाया नहीं, इसलिए कंटिन्यू पे अभी कुछ नहीं हो रहा है, इस पे हम कुछ भी लगा सकते हैं। यहाँ पे अपने क्रॉस बटन पे क्लिक करेंगे तो भी हमारे पास मॉडल क्लोज हो जाएगा। बैकड्रॉप पे क्लिक करेंगे तो भी मॉडल क्लोज हो जाएगा। तो हमारा ये मॉडल कंप्लीट हो चुका है using React and Tailwind CSS। इसको अब हम फुल स्क्रीन में देखते हैं। तो फुल स्क्रीन में हमारा मॉडल कुछ इस तरह से दिखाई दे रहा है। तो हमारा ये मॉडल कंप्लीट हो चुका है एंड इसका कंप्लीट कोड आपको इस गिटहब रेपो में मिल जाएगा, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इस वीडियो के एंड तक आने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपकी कोई सजेशन है तो नीचे कमेंट कीजिए। इस वीडियो के लिए बस इतना ही। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.